जय माता दी। यदि आप जीवन तरक्की चाहते हैं, सुख संपत्ति चाहते हैं तो जो नीचे लाल बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, अपने दोस्तों संग इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो आज हम बात कर रहे हैं कि आपको किस तरह की थाली में भोजन करना चाहिए। अधिकांशतः आपने देखा होगा कि थालियां गीली होती हैं घर में और उन्हीं में ही भोजन लोग परस लेते हैं, खाना शुरू कर देते हैं, तो इससे पुण्य क्षीण होते हैं और ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। गीली थाली है तो उसको पहले रुमाल से पोंछ लें, कपड़े से पोंछ लें, फिर इसमें आप खाना परस के खाएं, क्योंकि गीली थाली में जूठन भी लगी होती है। गीला थाली कभी भी आपको यूज़ नहीं करना चाहिए। यदि जूठन वाला थाली में आप किसी के भोजन करते हैं तो उससे भी पुण्य का क्षय होता है। तो कभी भी ऐसी थाली में भोजन ना करें। अधिकतर आपने देखा हो भंडारे वगैरह में पत्तल का यूज़ किया जाता है, वो इसलिए ही यूज़ किया जाता है जिससे किसी को जूठन ना पहुँचे। और ऐसे ही यदि आप पूजा में यदि आप भगवान जी को नहवाने के लिए आप बर्तन यूज़ कर रहे हैं, ठाकुर जी को नहवाने के लिए जो बर्तन पात्र यूज़ कर रहे हैं वो भी सूखा यूज़ करें। कोशिश करें गीला ना हो, क्योंकि गीला होने से आपके जो काम बनने हैं, जो आज जिसके लिए आप पूजा कर रहे हैं वो सफल नहीं होती है। तो बर्तन को सूखा रखें या पोंछ लें, या बर्तन गीला है तो उसको रुमाल कपड़े वगैरह से किसी से भी पोंछ लें। और पहले पुराने ज़माने में आपने देखा होगा कि इन बर्तनों को, जो खाने के बर्तन हैं, पूजा के बर्तन हैं, सभी राख से मांजे जाते थे और सूखे ही मांजे जा, मांजे जाते थे। उस समय पानी का यूज़ नहीं किया जाता। और माघ मास में यदि आप हो सके तो ज़रूर इस उपाय को अपनाएं। माघ मास में आप सूखे बर्तन को में ही ज़रूर भगवान जी को नहलाएं। यदि हो सके तो इस उपाय को जरूर करिए, आपको दुनिया में कोई नहीं बताएगा जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। यहाँ आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलती हैं, लेकिन इस तरह की सटीक जानकारियाँ आपको सिर्फ मैं ही आपको बता रहा हूँ। आपको गाय का दूध लेना है तो गाय का कच्चा दूध और नारियल, कच्चा नारियल का पानी, आप इनको मिला लें और इनसे ठाकुर जी को नहलाएं। इससे आपको वो पुण्य प्राप्त होगा जो संपूर्ण तीर्थों के जो जल लाके आप नहलाएंगे, वो जो पुण्य का प्राप्ति होती है वो आपको सिर्फ दूध और नारियल पानी दोनों मिक्स करके यदि आप नहलाते हैं तो इसी से आपको काम हो जाना है। तो ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहें, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के संग, जिससे उनको भी मालूम चले आप कितने अच्छे वीडियोस देखते हैं। जय माता दी दोस्तों।